Hey guys, hello, welcome और welcome back to my channel. मैं हूं अनीशा एंड आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पे। तो आज की वीडियो में आप देखेंगे कि ये Makeup लुक मैंने कैसे किया है। सो, ये Makeup मैंने किया है summer makeup look, clean makeup look, summer makeup look, जो कि आप अगर डेली ऑफिस जाते हो या फिर कॉलेज जाते हो तो आप ये Makeup लुक ईजिली कैरी कर सकते हो। सो, वीडियो में एंड तक बने रहो और देखो कि ये Makeup मैंने कैसे किया है। और ये Makeup बहुत ही long lasting होगा और sweat proof होगा, जिससे आपको पसीना नहीं आएगा और इजीली ये Makeup आपका फेड भी नहीं होगा। सो, वीडियो पे एंड तक बने रहिए।
सो, यहाँ पे मैंने फेस वॉश कर लिया है। इसके बाद मैं अप्लाई करूँगी गुड वाइब्स का ये toner, witch hazel soothing toner है ये, और मैं इसे अच्छे से अप्लाई करूँगी। टोनर के बाद मैं ये नायका का skin R X vitamin C illuminate plus day moisturiser use करूँगी। इसमें एस पी एफ फिफ्टीन है, जिससे आपको सन प्रोटेक्शन भी मिलेगा, तो इससे मुझे अलग से सनस्क्रीन लगाने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद मैं ये प्राइमर यूज़ करूँगी कलर एसेंस का, आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं। प्राइमर लगाने से क्या होता है कि आप ऑयल कंट्रोल करता है ये, और फिर ये हमें एक स्मूथ बेस देता है जो कि बहुत अच्छा होता है। इसे अच्छे से ब्लेंड करने के बाद मैं ये पी ए सी का फाउंडेशन यूज़ करूँगी। यहाँ पे मेरे पास दो शेड है, मैं दोनों को मिक्स मैच करके अपने स्किन टोन के अकॉर्डिंग मैं इसे अप्लाई करूँगी। ज़्यादा फाउंडेशन मैं नहीं लूँगी, हल्का फाउंडेशन ही लूँगी, क्योंकि डे लुक के लिए हल्का फाउंडेशन ही यूज़ करना चाहिए। डे लुक के लिए हमें लाइट वेट फाउंडेशन ही यूज़ करना चाहिए और लाइट ही बेस बनाना चाहिए। ये लिक्विड फाउंडेशन है तो इससे हमें मैट बेस मिलेगा जो कि sweat proof होगा। इसके बाद ब्यूटी ब्लेंडर से अच्छे से पूरे बेस को ब्लेंड कर लेंगे। फाउंडेशन ब्लेंड करने के बाद मैं यहाँ पे कंसीलर अप्लाई करूँगी। ये मेबलिन फिटमी का एक लाइट शेड का कंसीलर है। इससे मैं अपने फेस को हाईलाइट करूँगी और फिर मैं इसे अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। कंसीलर जब ब्लेंड हो जाए उसके बाद मैं यहाँ पे एक लूज़ पाउडर लूँगी। ये लैक्मे का लूज़ पाउडर है, रोज़ पाउडर है, उसे मैं अपने फेस को बेक करूँगी। Then मैं थोड़ा सा पाउडर ब्रश में लूँगी और अपने पूरे फेस पे अच्छे से अप्लाई करूँगी पाउडर। इसके बाद ब्राउज़ के लिए मैं यहाँ पे जेल लाइनर लूँगी ब्राउन कलर की, और मैं यहाँ पे एक ब्रश लूँगी, एंगुलर ब्रश, और उससे फिर मैं अपने आईब्रोज़ ड्रॉ करूँगी। आईब्रोज़ हमें लाइट करना है और ब्राउन शेड से करने से बहुत ही नेचुरल आईब्रोज़ हमें मिलता है। इस यहाँ पे मैं सिर्फ अपने आईब्रोज़ को एक शेप दूँगी। आईब्रोज़ हमें एकदम नेचुरल रखने चाहिए, ज़्यादा ओवर लगने से फेक लगने लगता है, वो अच्छा नहीं लगता है।
इसके बाद मैं अपना आई शेडो पैलेट लूँगी और इसमें से एक नॉर्मल ब्राउन कलर का आई शेडो लूँगी हल्का सा, और ये मेरा पी ए सी का ब्रश है, फ्लफ़ी ब्रश, उससे मैं अपने आई शेडो को हल्का सा ब्लेंड करूँगी। ज़्यादा आई शेडो नहीं अप्लाई करूँगी, हल्का सा ही अप्लाई करूँगी। इसके बाद मैं यहाँ पे एक ब्लशर पैलेट लूँगी और इसमें से एकदम लाइट शेड का ब्लश मैं अप्लाई करूँगी, हल्का हल्का धीरे धीरे करके मैं इसे ब्लेंड करूँगी। एक ही बार मैं ज़्यादा प्रोडक्ट नहीं लूँगी, हल्का हल्का प्रोडक्ट लेके मैं हल्का हल्का ब्लश लगाऊँगी। अच्छे से ब्लश अप्लाई करने के बाद मैं यहाँ पे फेसेस कनाडा का सेटिंग स्प्रे यूज़ करूँगी और अपने Makeup को सेट कर लूँगी। Makeup अच्छे से सेट हो जाने के बाद मैं यहाँ पे आईलाइनर ड्रॉ करूँगी। आईलाइनर यहाँ पे मैं सिर्फ एक विंग क्रिएट करूँगी, पूरे अच्छे से आईलाइनर नहीं लगाऊंगी, सिर्फ मैं विंग क्रिएट करूँगी। हल्का सा आईलाइनर लगाने के बाद मैं यहाँ पे मस्कारा यूज़ करूँगी जो कि मेबलिन का है। फिर मैं ये लिप बाम यूज़ करूँगी अपने लिप्स को मॉइस्चराइज़ करने के लिए। फिर मैं ये मार्स का लिप लाइनर यूज़ करूँगी ब्राउन शेड में, जिससे मैं अपने लिप्स को फिल करूँगी और लाइन भी करूँगी, मतलब मैं इससे ही लिपस्टिक अप्लाई करूँगी। और इसी के साथ मेरा Makeup कंप्लीट हो गया है। हेयर्स के लिए अगर गर्मी है तो आजकल पोनी टेल या फिर बन बना के ही रखना चाहिए, क्योंकि ओपन हेयर में और भी ज़्यादा गर्मी लगेगी।
So that's it for today. अगर ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो इस वीडियो को लाइक कर देना and don't forget to subscribe my channel and bell icon press करना नहीं भूलना। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।